हेलो my dear students, मैं हूं मीनू श्रीवास्तव और आज हम डिस्कस करेंगे पेरोक्सीडेज एंजाइम के बारे में। पेरोक्सीडेज एंजाइम कहीं ना कहीं ये भी, इसका फंक्शन भी somewhat similar with the catalase enzyme, क्योंकि ये भी जो है हाइड्रोजन पेरोक्साइड को वाटर में कन्वर्ट करता है, बस यहाँ पर ऑक्सीजन जनरेट नहीं होती है और जो दूसरा सबस्ट्रेट जो हाइड्रोजन पेरोक्साइड के साथ में होता है उसे ये फाइनली जो है आ, कह सकते हैं कि ऑक्सीडाइज कर देता है। नाउ ये इनके अंदर ही, इन्हें हम हीम प्रोटीन्स भी कहते हैं, क्यों? क्योंकि इनमें as a iron as a cofactor मौजूद होता है, ठीक है। They contain the iron F E third form, F E plus three. अगर आपने केमिस्ट्री का थोड़ा सा पढ़ा हो तो F E plus two form में भी रहता है और F E plus three form में भी रहता है। तो यहाँ पर जो आयरन है वो F E plus three form में रहता है, यानी कि फेरिक फॉर्म में रहता है। यहाँ पर इसे जो हम बोलते हैं प्रोटोपोरफायरिन, या इसको हम ये बोल सकते हैं प्रोटोपोरफायरिन की फॉर्म में भी रहता है। और नाइन्थ यहाँ पर उसकी जो ऑक्सीडेशन स्टेट होती है वो नाइन होती है और इसीलिए इसको हम वहाँ पर प्रोटोपोरफायरिन नाइन बोलते हैं। As a prosthetic group they convert the hydrogen peroxide into H two O, ठीक है। तो देखिए हाइड्रोजन पेरोक्साइड है, कोई भी सबस्ट्रेट, अभी हम सबस्ट्रेट पढ़ेंगे, बहुत सारे सबस्ट्रेट हो सकते हैं, जैसे पॉलीफिनोल्स है, एस्कॉर्बेट है, फेरोसाइनाइड है, साइटोक्रोम सी है, ये सब जो होते हैं यहाँ पर, तो जो हाइड्रोजन पेरोक्साइड है इन सभी सबस्ट्रेटेड के साथ रिएक्ट करेगा और पेरोक्साइड जो है, पेरोक्सीडेज जो होता है वो हाइड्रोजन पेरोक्साइड को वाटर में कन्वर्ट करता है। और यहाँ पर इन जो सबस्ट्रेट्स हैं, चाहे आपके पॉलीफिनॉल्स हैं, एस्कॉर्बेट है, साइटोक्रोम सी है, इनको क्या करता है, इनको ऑक्सीडाइज कर देता है। साइटो पेरोक्सीडेज के कुछ एग्जाम्पल्स हैं, जैसे आपके N A D H, nicotinamide adenine dihydrogen phosphate peroxidase, horse peroxidase और ग्लूटाथायोन पेरोक्सीडेज, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर सबसे पहले हमें जानते हैं स्टेप्स में पहला स्टेप क्या आता है, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का सिलेक्शन। इसमें यहाँ पर जो है जैसे बैक्टीरियल स्पीसीज कौन कौन सी ली जाती हैं वो यहाँ पर मैंने ऐड किए हैं, जैसे स्यूडोमोनास एरियोजिनोसा, उससे लिग्निन पेरोक्सीडेज और मैंगनीज, यहाँ पर मैंगनीज की स्पेलिंग गलत हो रही है, मैंगनीज जो होता है मैंगनीज पेरोक्सीडेज जो इससे रिसीव होता है। इसके अलावा बैसिलस मेगाटेरियम और स्यूडोमोनास स्ट्यूट्रिजीरी स्ट्यूटजेरी, ठीक है, ये भी दो बैक्टीरियाज हैं जो कि लिग्निन पेरोक्सीडेज को जनरेट करता है। उसके बाद यहाँ पर अगर हम फंगल स्पीसीज लें, ठीक है, जैसे यहाँ पर अगर हम फंगस स्पीसीज लें तो फंगल स्पीसीज में जो है आ, एक मिनट इसको मैं ढंग से लिख दूँ, हाँ, ये फंगल स्पीसीज में जैसे एस्परजिलस नाइगर है उससे लिग्निन पेरोक्सीडेज जनरेट होता है, क्राइसोस्पोरियम से मैंगनीज पेरोक्सीडेज जनरेट होता है, लेंटियस इडोडियस से मैंगनीज पेरोक्सीडेज जनरेट होता है, ठीक है। यहाँ पर जनरली जो कमर्शियल प्रोडक्शन किया जाता है वो एस्परजिलस नाइगर के हेल्प से किया जाता है। एस्परजिलस नाइगर को आइसोलेट किया जाता है या तो सॉइल से या ऑरेंज फ्रूट के पल्प में भी जो है हमें एस्परजिलस नाइगर जैसे कई बार उसको रख देते हैं तो एस्परजिलस नाइगर वहाँ से आइसोलेट हो जाता है। अब यहाँ पर पटेटो डेक्सट्रोस अगार में उसका कल्चर बनाया जाता है और उस कल्चर को फोर डिग्री सेल्सियस पर मेंटेन किया जाता है। बट उसके बाद यहाँ पर अब इनोकुलम प्रिपरेशन, इनोकुलम प्रिपरेशन हमारा वही होगा राउंड बॉटम फ्लास्क में, लेकिन यहाँ पर inoculum preparation slant culturing culturing भी करते हैं। स्लैंट कल्चरिंग मतलब कि जो पटेटो डेक्सट्रोज है, अगर मैं आपको बताऊं तो जैसे पटेटो डेक्सट्रोज वगैरह होता है उसके ऐसे स्लांट बना लेते हैं, ऐसे जमा देते हैं स्लांटिंग में, मतलब टेस्ट ट्यूब में पटेटो डेक्सट्रोज अगार रख देंगे और उसे टिल्टेड रख देंगे टेस्ट ट्यूब को, तो वो जम जाएगा, ऐसे टेढ़े में जम जाएगा, ऐसे स्लांट कल्चरिंग करना कहते हैं, ठीक है। और फिर यहाँ पर जो है आपका ये जो एस्परजिलस नाइगर है उसको यहाँ पर जो है इनोकुलम बनाया जाता है, ठीक है। और इस तरीके से जो इनोकुलम होता है वो जब इस ये इस तरीके का करीबन जो इनोकुलम है वो पाँच दिन पुराना होना चाहिए और उसे फिर 10 M L sterilised distilled water के साथ ऐड किया जाता है। 10 M L sterilized distilled water, sterilised distilled water के साथ पाँच दिन पुराने पीडीए स्लांट कल्चर, पीडीए मतलब पोटैटो डेक्सट्रोज आकार के स्लांट कल्चरिंग के साथ मिला दिया जाता है। Now come to the formulation of the medium. Medium के फॉर्मुलेशन के लिए एक बेसिक मीडियम मैंने यहाँ पे दिखाया है, जैसे आपका ग्लूकोज है, यहाँ पर ग्राम पर लीटर में glucose 10 gram per litre, yeast extract 2 gram per litre, ammonium nitrate 0.2 gram per litre, magnesium sulphate 0.5 gram per litre, potassium hydrogen phosphate 1 gram per litre, sodium hydrogen phosphate 0.4 gram per litre. इसका पीएच जो है वो मेंटेन किया जाता है 6.5 पे और डिस्टिल्ड वाटर इसमें लिया जाता है 1000 एम एल। ये आपका मीडियम प्रिपरेशन है। अब इस मीडियम को फिर हम फाइनली फर्मेंटेशन मोड पे लेके जाते हैं। तीसरा स्टेप है हमारा प्रोडक्शन। फर्मेंटेशन प्रोसेस में जो पीएच है वही हमारा 6.5 से 7 के बीच में रखा जाता है, टेम्परेचर 25, और यहाँ पर जो रोटेटरी शेकर है उसकी स्पीड रखी जाती है 160 आरपीएम और यहाँ पर जो ड्यूरेशन है वो है 10 टू 12 डेज, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं इसकी रिकवरीज की और इसकी एप्लीकेशंस की। चलिए अब हम बात कर लेते हैं रिकवरी की एंड एप्लीकेशंस की। रिकवरी इसमें सबसे पहले वही हमें फिल्ट्रेशन करना है। फिल्ट्रेशन या तो नॉर्मल फिल्ट्रेशन के थ्रू किया जाता है या सेंट्रीफ्यूगेशन प्रोसेस के थ्रू किया जाता है, जिससे सेल डेब्रिज रिमूव होती हैं। उसके बाद हमें न्यूक्लिक एसिड को रिमूव करने के लिए पॉलीकैटायंस जैसे स्ट्रेप्टोमाइसिन है, पॉलीअमीन्स है, पॉलीइथाइलिनमीन है, इनको ऐड किया जाता है। नाउ यहाँ पर उसके बाद अमोनियम सल्फेट को डाला जाता है, ऐड किया जाता है ताकि एंजाइम प्रेसिपिटेट हो जाए।
इसके बाद आयन एक्सचेंज और Sephadex G hundred gel filtration chromatographic methods लगाए जाते हैं ताकि हमारे पास जो हमारा एंजाइम है वो fully free of cell debris and other contents हमें मिल जाए। नाउ यहाँ पर अगर उसे ड्राई करना है तो फ्रीज ड्रायर यानी लायोफिलाइजर मेथड यूज़ किया जाता है या वैक्यूम ड्रायर भी मेथड अप्लाई किया जाता है। Now come to the application part. Application में इसका फर्स्ट एप्लीकेशन है कोलेस्ट्रॉल लेवल को, सीरम के अंदर कोलेस्ट्रॉल लेवल को डिटरमाइन करना। इसके लिए जो कोलेस्ट्रॉल एक पूरा किट आता है, उस किट के अंदर कोलेस्ट्रॉल एस्टरेज एंजाइम होता है जो कि सीरम के कोलेस्ट्रॉल को कोलेस्टेरॉल एस्टर में कन्वर्ट करता है और इस कोलेस्टेरॉल एस्टर को फर्दर ऑक्सीडाइज किया जाता है कोलेस्टिनॉन के अंदर, कोलेस्टिनॉन के अंदर और और हाइड्रोजन पेरोक्साइड, ठीक है। इस हाइड्रोजन पेरोक्साइड के अमाउंट को डिटरमाइन किया जाता है हॉर्स रेडिश पेरोक्सीडेज की हेल्प से और फाइनली फिर इसको मेजर कर लिया जाता है और उस मेजरमेंट के थ्रू पता लगाया जाता है कि सीरम के अंदर कोलेस्ट्रॉल लेवल कितना है। Now come to the second exam application, peroxidase biosensor. Peroxidase biosensor ये वो बायोसेंसर हैं जो कि अल्कोहल, ग्लूकोज, ग्लूटामेट, कॉलिन और बहुत अलग तरह के हार्मोन्स लेवल को हमारे ब्लड या सीरम के अंदर डिटरमाइन करके बताते हैं, ठीक है। बायोसेंसर पार्ट हम पढ़ चुके हैं, अगर आप चाहें तो एक बार उसको अगर आप टाइप करेंगे MS Science Academy biosensor तो वो आपको मिल जाएगा। उसमें पूरा हमने जो है किस तरीके से बायोसेंसर काम करते हैं वो हमने अच्छे से समझाया है। Now come in the paper industry. Paper industries में मेनली मैंगनीज पेरोक्सीडेज जो है वो यूज़ किया जाता है एज ए ब्लीचिंग एजेंट, मतलब कि अदर कलरिंग जो है उसको पेपर को रिमूव करके पूरा क्लीन किया जाता है। इस, इसी तरीके से डीकलराइजेशन, जो सिंथेटिक डाइज वगैरह के डीकलराइजेशन में या उसके कलर को रिड्यूस करने के लिए हॉर्स रेडिश पेरोक्सीडेज यूज़ किया जाता है और इस टेक्निक से paper industries, printing industries, textile industries, photographic industries and different colour industries के अंदर इसे यूटिलाइज किया जाता है। एक लैक्टोपेरोक्सीडेज होता है जो कि एज ए प्रिजर्वेटिव यूज़ किया जाता है कॉस्मेटिक के अंदर और इसकी हेल्प से कॉस्मेटिक दो से चार महीने तक जो है सही रहते हैं, उनका नॉर्मल टेक्सचर बना रहता है। यहाँ पर हमने पूरा पेरोक्सीडेज जो एंजाइम है वो कंप्लीट किया है। I hope आपको समझ में आया होगा। कोई भी डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछिए और सेफ रहिए। Thank you.